Hello Dosto, Namskar. आप देख रहे हैं हमारा YouTube channel Chopra Education और मैं हूं Harsahay Chopra. दोस्तों, HRD minister रमेश पोखरियाल निशंक ने 14 मई 2020 को दोपहर 12 बजे एक webinar कंडक्ट किया था, जिसमें टीचर और स्टूडेंट के पेरेंट्स के साथ इंटरेक्ट किया था। इसमें सभी स्टूडेंट के बारे में इन्होंने जानकारी दी है, चाहे वो बोर्ड के स्टूडेंट हो, कॉलेज के स्टूडेंट हो या फिर जेई व नीट की तैयारी करने वाले स्टूडेंट हो। तो क्या कहा है webinar में इसके बारे में, इसका सारांश इस वीडियो में मैं बता देता हूं। तो सबसे पहले सीबीएसई बोर्ड के बारे में चर्चा की गई, जिसमें बताया कि अभी सीबीएसई का कॉपी चेकिंग का काम चल रहा है। उन्होंने कहा कि हम इस प्रयास में हैं कि ये काम 50 दिन में पूरा कर लिया जाएगा। सीबीएसई के 3000 स्कूल हैं जहां पर टीचर कॉपी चेकिंग का काम कर रहे हैं और ये काम 50 से 60 दिन में पूरा हो जाएगा। इसके बाद स्कूल खोलने को लेकर उन्होंने कहा कि ये हम सब जानते हैं कि कोरोना वायरस इतना जल्दी ख़त्म नहीं होने वाला है। इस कंडीशन में हम स्कूल कॉलेज नहीं खोल सकते, लेकिन इसके रूप में हमें ढलना होगा, हमें इससे बचना भी है और स्टडी भी करनी है। तो ऑनलाइन क्लासेस तो हो सकती हैं, मगर प्रैक्टिकल वगैरह की क्लासेस नहीं हो पा रही हैं। तो स्टूडेंट प्रैक्टिकल कैसे करें, इसके लिए एनसीईआरटी ने स्कूल के लिए और यूजीसी ने कॉलेज के लिए एक कॉमन टास्क फोर्स बनाई है। ये दोनों टास्क फोर्स एक गाइडलाइन तैयार करेंगी कि लॉकडाउन के बाद स्कूल और कॉलेज कैसे ओपन हो। इसके बाद नेक्स्ट पॉइंट है डिजिटल इंफ्रास्ट्रक्चर का। इसके संबंध में उन्होंने कहा कि अभी तक ऑनलाइन क्लास चल रही है, मगर इनका सही दिशा में संचालन करने के लिए डिजिटल इंफ्रास्ट्रक्चर पर काफ़ी जोर दिया जा रहा है, जिससे अगर फ्यूचर में ऐसी कोई स्थिति बनती है तो स्टूडेंट की क्लासें ऑनलाइन मोड पर संचालित की जा सके। साथ ही साथ नेक्स्ट ईयर में न्यू एजुकेशन पॉलिसी भी लाई जाएगी, जो पुरानी एजुकेशन पॉलिसी है उसे चेंज किया जाएगा। अभी हम बात करें जेई और नीट स्टूडेंट के लिए उन्होंने क्या कहा, तो नीट और जेई स्टूडेंट के लिए उन्होंने कहा कि ज़्यादातर स्टूडेंट ऑनलाइन स्टडी कर रहे हैं, लेकिन जिन स्टूडेंट के पास स्टडी मटेरियल नहीं है और मॉड्यूल नहीं है, उनके लिए कुछ प्लेटफॉर्म लॉन्च किए गए हैं, जैसे दीक्षा लर्निंग प्लेटफॉर्म और निष्ठा प्लेटफॉर्म लॉन्च किया है। इन दोनों प्लेटफॉर्म पर सीबीएसई के 12वीं तक का और नीट व जेई का स्टडी मटेरियल अवेलेबल है। यूजीसी के लिए भी अर्बित प्लेटफॉर्म लॉन्च किया गया है। उन्होंने यह भी बताया कि नीट व जेई मेन के लिए गुजरात बोर्ड ने unsolved paper chapter wise MCQs upload कर रखे हैं, तो नीट व जेई के स्टूडेंट उनका भी फायदा ले सकते हैं।
उन्होंने ये भी बताया कि स्टूडेंट इन ऑनलाइन क्लासेज का कैसे फ़ायदा ले सकें, इसके लिए स्कूल में हम ऑनलाइन क्लासेज के लिए चेंजिंग कर रहे हैं। तो दोस्तों webinar के ये इम्पोर्टेंट पॉइंट्स थे जो मैंने आपको बता दिए हैं, क्योंकि ये तकरीबन वन आवर्स का webinar था और स्टूडेंट को कुछ बातें समझ में नहीं आ रही थी, इस कारण मैंने आपको सरल भाषा में और शॉर्ट में बताने की कोशिश की है। आपका ज़्यादा समय ख़राब ना हो, इस कारण मैंने पूरे webinar का सारांश आपको जो आपके मतलब का था वो बता दिया है। तो वीडियो को यहीं एंड करते हुए लेता हूं आपसे इजाज़त। जल्दी ही मिलेंगे नए वीडियो में नई update के साथ में, तब तक के लिए जय हिंद।